शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, मेरे चैनल SUKH SAMRIDHI UPAY में आप सभी लोगों का स्वागत है। rakshabandhan एक ऐसा त्योहार है जो भाई बहन का प्यार का प्रतीक माना जाता है और इस rakshabandhan पे राखी बांधने का मतलब माना जाता है कि भाई हमारी हमेशा रक्षा के लिए तत्पर रहेंगे। तो भाई बहन का प्यार बहुत ही महत्व रखता है राखी बांधने से, और ये त्योहार आने से भाई बहनों का दोनों का ही प्यार बहुत बढ़ता है। वीडियो शुरू करने से पहले लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा मेरे चैनल को, जो आपको आपको वीडियो मिलती रहे, और कमेंट में लिख दीजिएगा जय माता दी। तो वीडियो शुरू करते हैं कि क्या करना चाहिए rakshabandhan से पहले आपको, और जो भाई की हमारी लंबी उम्र रहे, हमारा प्यार ऐसे ही हमेशा बढ़ता रहे। तो मैं बताऊंगी कि जब भी आप अपने भाई के राखी बांधते हैं, राखी तो लाते ही होंगे, तो राखी जब भी लाएं आप उसे एक दिन पहले, हाँ जी एक दिन पहले आपको क्या करना है, वो राखी जब लेकर आएं आप अपने मंदिर में रख दीजिए उनको। मंदिर में रखने के बाद उसे शुद्ध कर दीजिए गंगा जल से, हल्का सा ऊपर पिन्नी पे से ऐसे शुद्ध कर दीजिए उसको। शुद्ध करने के बाद आपको भगवान से प्रार्थना करनी है, भगवान मैं अपने भाई के लिए राखी लेके आई हूँ और मेरे भाई की भगवान लंबी उम्र करना। और उस राखी के राखी को हाथ में लेकर दाएं हाथ में रखना है फिर आपको, और उस दाएं हाथ में लेकर आपको 108 मंत्र पढ़ने हैं। किसके पढ़ रहे हैं 108 मंत्र? जिसे आप भगवान को मानते हैं। या तो ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः कर सकते हैं, या जिसको भी मानते हैं आप महामृत्युंजय मंत्र पढ़ सकते हैं। कुछ भी मंत्र जो ओम नमः शिवाय, कुछ भी मंत्र जिसे आप समझते हो कि ये भगवान मेरे भाई की रक्षा करें, तो वो आपको राखी हाथ में लेके, सीधे हाथ में राखी लेके आपको वो मंत्र पढ़ना है। और कहते हैं ना शक्ति होती है भगवान में, अगर आप हाथ में लेके उसे अभिमंत्रित कर देंगी तो वो भाई के मतलब जैसे ही आप राखी बांधेंगी हाथ में, वैसे ही एक ऊर्जा उनके शरीर में प्रवेश करेगी जो भगवान की शक्ति होगी, जो आपके भाई की रक्षा करेगी हमेशा और आपके भाई को हमेशा स्वस्थ रखेगी। तो आप जरूर ये उपाय करें, कोई इतना बड़ा उपाय नहीं है, तो ऐसा ही उपाय करना चाहिए। दूसरा उपाय मेरा ये है कि आप जब भी राखी बांधने जाएं, हाँ जी जब भी आप राखी बांधने जाएं, एक नारियल जरूर लेकर जाएं प्यार से, और वो नारियल पानी का होना चाहिए। वो नारियल अपने भाई को हाथ में दीजिए और हाथ में देने के बाद तब राखी बांध दीजिए। बहुत ही पवित्र माना जाता है, शास्त्रों में भी इसका वर्णन किया गया है। भाई बहन का घर भरा रहता है इससे। और ये कार्तिक जो नारियल होता है वो कार्तिक के बाबा का प्रतीक माना जाता है, संत का प्रतीक माना जाता है, स्कंद का प्रतीक माना जाता है। तो वो नारियल आपको क्या करना है, जब भी आप राखी बांधे तो अपने भाई के हाथ में वो नारियल दीजिए सीधे हाथ में, और उसी हाथ में फिर आपको राखी बांधनी है। और फिर उस नारियल को लेकर जो आपने भेंट करा है उसमें से थोड़ा सा नारियल आप भी ले आइए और अब बाकी नारियल अपने भाई के घर छोड़ दीजिए। इससे क्या होगा कि आपका दोनों का घर हमेशा के लिए भरा रहेगा और कोई विपदा आपके भाई पर नहीं आएगी। देखो, भाई और बहन बहुत ही प्रेम का प्रतीक त्योहार माना जाता है। कभी भी इसमें यूँ मत सोचिए कि हमारा भाई से हमारी लड़ाई है, हम ना जामे, प्रॉपर्टी का झगड़ा है, किसी भी चीज़ का हो। देखो, तुम्हारा हम नहीं जानते किस चीज़ का झगड़ा हो रहा है, लेकिन आप हमेशा देखो त्योहार त्योहार की जगह होता है। मैं ये हमेशा ही कहूँगी, भाई बहन कहते हैं ना एक गर्भ से जन्मे हम, और हमें इस मोह माया ने ऐसा अलग कर दिया कि आज हम एक गर्भ से जन्मे, एक साथ खेले, बालकपन में एक साथ खेले, और आज हम में इतना मुटाव हो गया कि हम एक दूसरे की शक्ल नहीं देखना चाहते। तो मैं सिर्फ यही कहूँगी, आपको चाहे अच्छी लगे चाहे स्वीकार हो ना हो, लेकिन मैं अपने पास से यही कहूँगी कि आप राखी के दिन बहनें अगर सुन रही हो तो बहनें ज़रूर भैया के हाथ पर राखी बांधने जाएं। अगर नहीं जा रही हैं, परेशान हुए कि मैं नहीं जाऊंगी, तो ज़रूर पोस्ट से ज़रूर भेज दीजिए उनकी राखी। थोड़ा सा अच्छा लगता है कि भाई हमारे खुश रहे, हमारा आशीर्वाद हमारे भाई को मिलता रहे। और भाई का भी कर्तव्य होता है कि वो एक बार फ़ोन करे, अपनी बहन के हाल चाल पूछे। तो दोनों के लिए ही मैं कहूँगी, भाई के लिए भी और बहन के लिए भी। देखो, हम एक कोख से जन्मे, हमने खूब खेला बचपन में, और आज हम इतने बड़े हो गए कि हम दोनों लड़ रहे हैं आपस में। तो ये प्लीज़ मत करिएगा। देखो, बहुत बड़ा त्यौहार, साल भर में त्यौहार आता है भाई बहन का, ये प्रेम के प्रतीक होते हैं त्यौहार, दोज का है, राखी का है। तो मैं यही आपको राय दूंगी कि खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, बस इतना ही कहना चाह रही थी। अगर कोई गलती हो गई हो, मेरी बात गलत लगी हो तो मैं माफ़ी चाहती हूँ। और बस आपको राखी के समय यही सब करना है। राखी जब भी आप लाएं, मंदिर में रखें, गंगा जल से फिर वे हाथ वो करें और नारियल दे के आप अपने भाई को राखी बांधें। जब भी राखी बांधें, हाँ एक बात और, तो महामृत्युंजय मंत्र का या कोई से भी एक मंत्र का जाप करते हुए उस उसको राखी पहनाएं और मन ही मन प्रार्थना करें, हे भगवान मेरे भाई की खूब लंबी उम्र दो, भगवान इसके सुख शांति भर दो, भगवान इसके घर में धन संपदा बढ़ी रहे और हमें भी स्वास्थ्यदायक प्रदान करो। अगर वीडियो आपको ज़रा भी अच्छी लगी हो, ज़रा भी उपयोगी लगी हो तो सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करिएगा, हमें बहुत अच्छा लगेगा। और कमेंट में लिख दीजिएगा जय माता दी।